Hi dear children, this is our lesson 6 Bhagwan ke Takiye notebook work. Listen carefully. Roman letter 1 अर्थ लिखो टाकिए पत्र लाने वाले पोस्टमैन बांझते पढ़ लेते वुड रीड आंगते समझते टू अंडरस्टैंड धरती भूमि अर्थ पांगोम पंगोम wings Next Roman letter two विलोम शब्द लिखो। राइट the antonyms इतना this much उतना that much उपयुक्त सूटेबल अनुपयुक्त अनसूटेबल एक मीन्स वन अनेक मीन्स मोर स्वदेश मीन्स नेटिव कंट्री विदेश फॉरेन सभ्य सिविलाइज्ड बर्बर अनसिविलाइज्ड नेक्स्ट रोमन लेटर थ्री पर्यायवाची शब्द लिखो। राइट the synonym Saurabh सुगंध खुशबू स्मेल भगवान परमेश्वर जगदीश गॉड पहाड़ माउंटेन नग शैल पौधा वनस्पति अंकुर प्लांट लिसन नेक्स्ट is एक शब्द लिखो वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन अपने देश से दूसरे देश में सामान जाना निर्यात go from one country to another country next दूसरों पर उपकार करने वाला उपकारी beneficent on others that is helpful जो कभी नष्ट न हो अनश्वर that is never destroyed immortal जो सब जगह व्याप्त हो प्रिवेल एवरीवेयर सर्वव्यापक यूनिवर्सल शीघ्र नष्ट होने वाला पेरिशिंग इन क्विकली क्षणभंगुर पेरिशेबल नेक्स्ट बिनार्थक शब्द लिखो गृह घर होम ग्रह तारे स्टार्स अभिराम सुंदर ब्यूटीफुल अविराम लगातार कंटिन्यूस तरणी सूर्य सन तरणी नाव बोट लक्ष लाख लाख ऑफ रुपीस लक्ष्य निशाना सिंपल शम शांति पीस सम बराबर इक्वल नेक्स्ट is उत्तर लिखो answer the following question number one कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के टाकिए क्यों बताया है? Why does the poet tell the bird and the cloud to be the postman of God answer पक्षी व बादल देशों की सीमा रेखाओं को नहीं मानते। Birds and clouds do not consider the border lines of the countries वे ईश्वर का विश्व बंधुत्व का संदेश सभी को समान रूप से बांटते हैं। They share God's message of brotherhood equally.
पक्षी के पंखों द्वारा फूलों की सुगंध दूर दूर के देशों तक जाती है। The fragrance of flowers by the feathers of bird goes to far off countries. और बादल एक देश के पानी से बनकर दूसरे देश में बरसते हैं। And clouds are formed from the water of a country and it rains in the another country. इसलिए कवि ने पक्षी और बादल को भगवान के डाकिए माना है। That is why the poet has considered the birds and clouds to be the postman of God. Next question, question number two. पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को कौन कौन पढ़ पाते हैं, सोच कर लिखिए। Who can read the letters brought by birds and clouds? पक्षी और बादल द्वारा लाई गई चिट्ठियों को पेड़ पौधे, नदियाँ, झरने, पानी और पहाड़ यानी प्रकृति के सभी रूप पढ़ लाते पढ़ लेते हैं। The trees, plants, rivers, waterfalls, water and mountains are read the letters brought by birds and clouds. Next question number three. पक्षी और बादल की चिट्ठियों में पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ क्या पढ़ पाते हैं? And this is the question. What did the trees, the water and the mountains read from the writing received from the hands of the birds and clouds? पक्षी और बादल की लाई हुई चिट्ठियों में पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ ईश्वर का दिया विश्व बंधुत्व का संदेश पढ़ लेते हैं। The trees, plants, water and mountains are brought letters of birds and clouds. They gave the messages of world brotherhood from God. This is the message is giving. Listen, question number four. एक देश की धरती दूसरे देश को सुगंध भेजती है, इस कथन का भाव स्पष्ट कीजिए। Earth of one country sends fragrance to another country. Explain the statement. Answer. एक देश में खिलने वाले फूलों की सुगंध दूसरे देश में हवा व पक्षियों के पंखों द्वारा पहुंच जाती है। The flower fragrance is reached in another countries by the wind and the wings of birds. इसी प्रकार एक देश का भाप बना जल बादलों द्वारा दूसरे देश में बरसता है। Similarly water clouds become the steam of a country, it rains in another country. भाव यह है कि बादल व पक्षियों द्वारा विश्व बंधुत्व का ईश्वरीय संदेश संपूर्ण विश्व को प्रेरित करता है। The feeling is that the divine message of world brotherhood by clouds and birds is inspired by the whole world.
Okay, next question number five, Bhaghasn ke dakiya कविता से क्या संदेश मिलता है? What is the message from the poem Postman of God? Bhagwan के डाकिए। आंसर, भगवान के डाकिए कविता से यह संदेश मिलता है कि हमें संसार में मिलजुल कर रहना चाहिए। The poem Postman of God give this message that we should live together in the world. Okay dear children, this is our notebook work of lesson 6. Please re-, complete your notebook neatly. After that, write, read and study. Then after, write and study in your rough book. Okay dears, thank you.